पूजा आप देख रहे हैं जो नितावाज इस वक्त में मौजूद हुद दिली के चंतर बंतर लगातार जिस तरीके से आप सामने देख सकते हैं इन लोगों के हाथों में बैना रहे हैं ये कौन लोग है ये वो छात्र है जो यूक्रेन से लगातार निकाले गए थे यूक्र ये विय्चन कर रहे हैं लेकिन पांच महीने से लगातार जो है इनको यडमिशन का आश्वासन दिया जा रहा है सरकार की तरफ से लगातार ये यहाँ पर विरोधपरदर्शन कर रहे हैं लगाता है और विरोग परदर्शन के चलते हैं, अब ये गुस्या कि जो है इनका सरकार पर फूट रहा है कि किस तरीके से सरकार जो बार-बार बात कर रही थी कि इन छात्रों को निकाल लिया बाब मोदी जी किया जा रहा था लेकिन अब बाब मोदी जी किया अब सामने सच् और वी गुपता जी क्या कुछ है हम लोग यहां इकठा हुए हैं सारे बच्चों का भविस्ट बनाने के लिए और हम मोदीज से रिक्वेस्ट करते हैं कि सारे बच्चों को इंडिया में अकॉमोडेट किया जाए करन यह है कि यूकरेन में वार खतम नहीं हो रही है और बहु हमारी डिमांड है एक तो यह है कि जो फिर्ट के बच्चे हैं उन सब को अकॉमोडेट किया जाए इंडिया में लेनी सकते हैं अब उसका दगर किसी को टांसवर की भी जौत परती है तो उनको वह नहीं मिल रही है तो यह लेवल कराए जाए और हमारी डिमांड है सारे बच कार की तरफ से हमें मौका नहीं दिया हमें मोदी से मीटिंग कोई मौका नहीं दिया हमने चार वर अपलाई किया ऑनलाइन दो वर दो वर हमने फीच के लिए ऑफिस में हमने अप्लिकेशन दिया बड़ कभी हमें टाइम नहीं मौका नहीं मिला हम चाते है कि महां सकार हमें आश्वासन दे और हमारे बच्चों के इन्ने में अकॉमडेट करें यह हमारी में डिमांड है तो जिस तरीके से लगातार जो है मोदी जी तो पोल रहे यूक्रेयन से छात्रों को बुला लाए लेकर आ गए निकाल लाए जिस तरीके की वाप परिस्तिया थी हाला के वहां से क कोई निकाल नहीं सकता था लेकिन जो है मोदी के खिलाफी आपर यह प्रदर्शन किया जा रहे हैं तो वह तो बहुत अच्छा रहा उसके लिए उन्होंनों थैंक्स करते हैं बट हमें इसके पीछे का जो है मोटिव समझ में आया यूपी में एलक्शन था तो एलक्शन की बज़े से उन्होंने ऊप्रेसंगे चलाया और यूपी में भोट तो ले लिया बट आज हम आज को एलक्शन नहीं की बज़े से आज हमारे बच्चों के बारे में कोई सोच नहीं रहा है तो हम तो यहीं चाहते हैं हेल्थ मिनिस्ट्री नम्सी एजूकेशन मिनिस्ट्री फ माइड फ्रेंट फिर हमने प्रेशर बनाए तो 23 जुलाई को उन्होंने अपना अपना सुक्रिंगोर्ट में चेंज कर दिया अब उसमिशा कोमटेशन नहीं है कि सब धटा करके अब उन्होंने दिया है मोबलेटी ले सकते हैं टांसफर कर सकते हैं यह सब चीजिए उन्हों पॉइंट को देखता हूं मैं यूपी में उसके लिए उन्होंने क्या करा वोट को जो उन्होंने सक्योर किया और यह इंपाथी थी तो यूपी में बहुत अच्छा वोट मिला अगर मैं तो अगर आभी समय कोई एलेक्शन होता हंडेड वन परसंट था सारे बच्चों का क सब्सक्राइब हो जाएगा कि कुछ बच्चे फिफ्टीयर में कुछ बच्चे सिक्सियर में एक साल बचा हुआ है और तो हमारे करने के मतलब है बच्चों का भवी से खराब नहों इसलिए प्लीज आकॉमोडेट किया जाए अभी हमारे साथ आरभी गुपता थे लगातार जिस तरीके से यूप्रेन से लोटे ये भारत के चात्र जो अपनी मुदों को लेकर लगातार या मांग कर रहे हैं लगातार जो है इनकी मांग यही है मौदी जी से की भाई हमें जिस तरीके से वहां से निकाला उसके बाद आपने आशवाशन दिया कि हमें यहाँ पर एड लगातार जो है एड़िशन भी नहीं पासकते हैं लेकिन जिस तरीके से सरकार में बैठे ये लोग जो भाजपा के लगातार ये कहते हैं कि बच्चों में इस तरीके की काबिलियत नहीं है इसलिए भारत में दाखिला नहीं ले सकते हैं इसलिए भार विदेशों में जाते ह लेकिन आप देखिये यही चात्र आज जो है लगातार उनकी अंदर की जितनी भी राजनीती है उसका खुलासा कर रहे है परदाफाश कर रहे है किस तरीके से शिक्षनीती मेहँगी है हमारे साथ यूक्रेन से लोटी ही चात्र है क्या कुछ कहना चाहिए नहीं से जाहते हैं लेकि हर बार क्या होती है हमें भोकश की पर्मिशन लेने के लिए वो정을 कि पर शो इनिया Avenue थाउटनिया आप क्या कर रहा हूं हम जितनी हमें पर्मिशन मिलिया हम उस साब से आ हम कोई दंगे आज भी जो मैं चातर देख रही हूं बहुत कम संख्या में है सिर्फ दोसों की पर्मिशन में लिए कहां से बच्चे आ जाएंगे हम लेगे लिए दोसों भी नहीं लग रहे हैं यह सारे इधर सारे बच्चे यह सारे पेरेंस से बैटे हुए हम कोई भी कानून नहीं तोड़ना चाते हैं हम जो अपनी रिक्वेस्ट है वो आराम से प्यार से हम लोग रखना चाते हैं और हम मतलब हौट आराम से हमारी जो श्रेंटी होती उस श्रेंट पर मीडिया नहीं आया थी मैंने खूद परसनली मैसेज किया था उन्हें मीडिया नहीं आ रही, कॉर्णमेंट जवाब नहीं दे रही, बच्चों को मनोमल टूट रहा है मैं अभी जिस तरीके से नैशनल मीडिया लगाता है उक्रेंट से मोदी जी ने छात्रों को निकाल लिया लेकिन आठ जब मांग लेकर आप यहां बैठें कोई नैशनल मीडिया नहीं दिखा है मैंने पर्सनली बहुत लोगों को मेसेज़ किया मीडिया आने को राजी निया, मीडिया कवर करने को राजी निया बच्चे चाह रहेंगे वो रिप्लाई नहीं कहते, सीन करके छोड़ देते हैं वो सीरियस ही नहीं ले रहें वो बच्चे दिखाई नहीं दे रहें अधरी स्टेट के बच्चे दिखाई नहीं दे रहें अधरी स्टेट में बच्चे प्रोटेस्ट कर रहें उनका यहां पर आना पॉसिबल नहीं है जितने भी बच्चे प्रोटेस्ट कर रहें अगर एक बच्चे के मरने से पूरे हमारे भारत में शोग पहल सकता है तो कि यह जो हम यहां पर बच्चे हैं हमारी आवाज नहीं जानी चाहिए ज़डूरी हो जब एक अजार दोजार बच्चे में ख़पा कर लेंगे और अगर हम गाड़ी जलाएंगे हम डॉक्तर हैं नही हम नहीं चाहते कि जिके जाता हम आया चाहिए हम गौर्रमेंट से रिक्वेस्ट करने होते हैं कि हमारी जो रिक्वेस्ट है हमारी यूनिवर्सिटी तबाव हो गई है यहां पर आने के बाद वह हमें जगा दे दे हमें पढ़ने दे कोई रिष्टेदार ही हमारे घर में आत प्यार से रिक्वेस्ट रख रहे हैं तो प्यार से कब तक यहां बैठेंगे जब तक गौर्मेंट नहीं मानेंगे क्या होगा अगर आपने कहीं पत्र वगेरा दिया आए कहीं अप्लिकेशन लगे लगें प्यमों ऑफिस में दिया है उसके बाद जवाब आए कुछ हैं आप हुमें ऐसा कर सकते हैं उसका बात अगर चार्स पांचों की मीडिया को मैं क्यों क्योंकि उन्हें पता हैं उन्हें डेर हैं हमारी जो बात वहाइस और आपको दिखाने के लिए तब तो बहां पहुच जा रही थी जब यूकरेन साफ़ाना है भी डूंसे नहीं पत तो कंपे पहलाना नहीं आता हम से अमें जैसे समझ में आरहे हैं हम नहीं खटा कर पारे लेवे को हम अगल चाहे को हम क्या लोगों को पुला नहीं सकते हैं एक एक बच्चा अपने 4500 दोस्तों को अपने मम्मी पापा को लाकर यहां पर श्रेंट पड़ी नहीं कर सकता हैं कर सकता हैं नहीं करना है कर रहे हम हम सरकार को घुम्रा नहीं करना चाहते हैं जितने भी आप पर श्रेंट अपने लगातार यह विरोध परदशन कर रहे हैं वही जब नैशनल मीडिया देखी अभी मैंने एक शात्र से बात करी नैशनल मीडिया लगातार यहां पर अपनी शिक्षा के लिए विरोध परदशन कर रहे हैं लेकिन आज यहां कोई नैशनल मीडिया इनको कवर करने नहीं आ रहा है दिखाने नहीं आ रहा है मगर यह भी समझने की बात है किस परीके से शिक्षा को जो है गर्त में डाल दिया गया है इनके फविश्य को गर्त में पहुचा दिया गया है आज ये अभी ये छात्रे क्या कुछ करेंगे क्या कुछ नहीं करेंगे यही सोचने वाली बात है इसी के साथ देखते ही जड़ी दावाद मेरे सावी धर्मेंद के साथ में पूजा जंतरमंतार दिल्ली